आज हम बनाएंगे simple and tasty white chicken biryani. Simple इसलिए क्योंकि इसके अंदर कोई क्रीम का इस्तेमाल मैंने नहीं किया था, न ही कोई खोए का इस्तेमाल किया है। फिर भी ये खाने में इतनी टेस्टी बन के तैयार हुई थी ना। और मुझे अपने फीडबैक ज़रूर देना है कि आपको ये रेसिपीज़ कैसी लगी। सबसे पहले चावलों के लिए साढ़े तीन लीटर पानी उबाल लिया है। इसमें कुछ दालचीनी, थोड़ा काली मिर्च, लौंग, ज़ीरा, पुदीना और हरी मिर्चें स्लिट करके यानी कि चीरा लगा के ऐड कर ले। एक टेबलस्पून Oil तो चावल खिले खिले छुट्टे बन के तैयार होंगे। तकरीबन एक टेबलस्पून अच्छे से भर कर आपने ऐड करना है नमक, ताकि चावल फीका नहीं रहे और अच्छे से उबाल आ जाए ना तो दो मिनट के बाद फिर आपने इसमें आधा किलो चावल ऐड करना है। चावल एक्स्ट्रा लॉन्ग ग्रेन इस्तेमाल किया है, जिसको मैंने आधा घंटा भिगो दिया था। अच्छे से मिक्स कर ले और मीडियम आंच पे इसको कुक कर ले। जैसे ही तेज़ी से उबाला जाता है तो पाँच मिनट आपने कुक करना है, उसके बाद मैंने फ्लेम ऑफ कर लिया था। तकरीबन 75 परसेंट चावल यहाँ पे अच्छे से गल गया है। ये देखिए, ग्रेन्स लॉन्ग हो गए हैं। पानी पूरा निकाल ले और किसी परात पर बिछा के उसको साइड में रख दे। आधा किलो चिकन, एक टेबलस्पून अदरक लहसुन, एक टेबलस्पून कुटी हुई हरी मिर्च, एक टीस्पून ज़ीरा, एक टीस्पून काली मिर्च, एक टीस्पून कोई भी ब्रांड का garam masala, एक टीस्पून chaat masala और एक टीस्पून नमक। डेढ़ सौ ग्राम लिया है दही, थोड़ा सा बचा लिया है और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर ले। तकरीबन दो घंटा मैक्सिमम आप मैरिनेट कर सकते हैं। मैंने प्रेशर कुकर लिया है, आप पतीले में बना सकते हैं। Oil गरम कर ले, इसमें मैंने दो आलू के फ्राइज़ कट करके ऐड किए हैं। फ्लेम मीडियम रखना है और इसको अच्छे से फ्राई कर ले। ये बहुत ही पतले से स्लाइसेस हैं, मैंने कट किए हैं जो, तो ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाता है। ब्राउन हो जाए ना अच्छे से, क्रिस्पी हो जाए तो ड्रेन करके बाहर निकाल लें। ये स्किप किए जा सकते हैं, लेकिन इसका टेस्ट बिरयानी में बहुत अच्छा आता है। अब इसी Oil में आप थोड़ा सा घी ऐड कर लें, टेस्ट एनहांस होता है। कुछ खड़े मसाले थोड़े मैंने ऐड किए हैं और साथ में तीन स्मॉल टू मीडियम प्याज स्लाइस करके ऐड किया है। बस इसको थोड़ा सा अपने गोल्डन कर लेना, बहुत ज़्यादा ब्राउन बिल्कुल नहीं करना है। गोल्डन होने के पहले ही ड्रेन कर ले दबाते हुए और उसको बाहर निकाले। इसमें जो खड़े मसाले मैंने ऐड किए थे ना, वो मैंने बाद में निकाल लिए थे साइड में, क्योंकि हम प्याज ग्राइंड करने वाले थे। इसी Oil में अभी ये जो चिकन मैरिनेट किया था मैंने वो सब ऐड कर लिया है। साथ में थोड़ा सा हमने वेसल को क्लीन करके ना पानी भी इसमें ऐड कर लेना है और जो खड़े मसाले प्याज में से निकाल लिए थे ना मैंने, वो भी मैंने अभी इसी टाइम पे यहाँ पर ऐड कर लिया है। अब हमने कुकर का फ्लेम हाई कर लेना है, इसको कवर कर ले और दो विसल हाई फ्लेम पे लगा के गैस का फ्लेम आपने ऑफ़ कर लेना है। बस तब तक यहाँ पर मैंने जो प्याज फ्राई करके निकाला था उसको ग्राइंडिंग जार में ऐड किया है। आठ से दस काजू लिए हैं और दही जो मैंने बचा लिया था तकरीबन आधा छोटा कप होगा ये, वो मैंने यहाँ पे ऐड किया है। ज़रूरत लगे तो थोड़ा पानी ऐड करें और बिल्कुल फ़ाइन इसका एक प्यूरी बना लें।
यहाँ पे दो विसल के बाद कुकर ठंडा होने के बाद मैंने खोल लिया है। तकरीबन 70 टू 80 परसेंट चिकन गल गया है। इसी के अंदर प्याज और काजू का पेस्ट जो हमने बनाया था दही के साथ वो ऐड कर ले, अच्छे से मिक्स कर ले। इसमें ग्रेवी अभी काफ़ी है तो पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम बिरयानी की थर लगाएंगे। तो सबसे पहले पतीले में नीचे थोड़ा सा बॉईल किया हुआ राइस लगा ले, इससे बिरयानी नीचे नहीं लगेगी। थोड़ा सा हम इसमें हरा धनिया पुदीना ऐड करेंगे और फिर जो चिकन की ग्रेवी बनाई है वो पूरी मैंने यहाँ पे ऐड कर ली है। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया पुदीना लगा लेंगे और फिर चावल की दो लेयर्स लगाई थी। पहला लेयर लगाया है, आप चाहें तो बीच में हर लेयर के थोड़ा सा कलर, Desi ghee, धनिया पुदीना और Fried onions ये हर लेयर में आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने नीचे सिर्फ चिकन की एक लेयर रखी है और ऊपर मैंने चावल के दो लेयर्स बनाए हैं और हर लेयर के बीच में मैंने गार्निशिंग की है। आप चाहें तो केवड़ा एसेंस भी लगा सकते हैं। ऊपर से फिर हमने जो ये फ्राई किया हुआ आलू था ना, जिसके हमने फ्राइज़ बनाए थे, इसका टेस्ट बिरयानी में बहुत अच्छा आता है, कुछ अलग लगता है, ये ज़रूर ऐड करिएगा ऊपर से, बच्चों का तो बहुत ही फेवरेट है। आधा कप तकरीबन पानी ऊपर से ऐड किया है, या फिर चावल उबालने के बाद जो पानी बच जाता है वो आप ऐड कर सकते हैं। थोड़ा Food colour ऐड करिए और Desi ghee ऐड कर लीजिए। हाई फ्लेम पे पाँच मिनट और धीमी आंच पे ट्वेंटी मिनट्स रख के गैस का फ्लेम ऑफ कर ले। दस मिनट का रेस्टिंग टाइम दिया था और अब मैंने इसको खोल लिया है। आप देख सकते हैं भाप अच्छी तरह से बन गई है इसके अंदर, ये देखिए। और चावल बहुत ही खिले खिले परफेक्टली कुकड है, बिल्कुल अंडर कुक नहीं है। अंदर से चिकन भी बहुत अच्छे से कुक हो गया है और नीचे बिल्कुल लगा नहीं है। फ्लेवरफुल, एरोमेटिक, बिना क्रीम, बिना किसी खोए के, सिंपल सी, बहुत ज़्यादा रिच भी नहीं बनाई थी हमने इस बिरयानी को। सिर्फ मैंने काजू का इस्तेमाल किया था, आप चाहे तो बादाम या दूसरा कोई नट्स भी ऐड कर सकते हैं इसके अंदर। तो देखने में जितनी टेम्पटिंग, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। मेरे घर में तो सबको बहुत पसंद आई थी। तो ये आसान सी बिरयानी की रेसिपी आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि सिंपल ये बिरयानी आपको कैसी लगी। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching the video. Take good care. अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।